विपरजॉय के बाद एक बार फिर से तूफान का खतरा मंडराने लगा है। अरब सागर में उठा चक्रवाती तूफान तेज, तो दूसरी ओर बंगाल की खाड़ी में उठा तूफान hamoon. आज हमारी चर्चा की वजह hamoon है। जी हां, हम बात कर रहे हैं इस चक्रवाती तूफान की जो उठा है बंगाल की खाड़ी में। नमस्कार, मेरा नाम है अमिताभ और dristi IAS के इन डेप्थ श्रृंखला में आपका स्वागत है। आज इसी hamoon चक्रवाती तूफान के ऊपर हम चर्चा करेंगे। तो आइए देखते हैं हमारे चर्चा के बिंदु कौन से हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि खबर क्या है, फिर देखेंगे ये चर्चा में क्यों है, फिर समझेंगे चक्रवात क्या होता है, कैसे होता है इन चक्रवातों का नामकरण। जैसा कि आपने देखा मैंने hamoon से इसको संबोधित किया, इससे पहले विपरजॉय या फिर तेज, ये सारे नामकरण किस प्रकार होते हैं उसको भी हम देखेंगे, क्या उसकी प्रक्रिया है। अंत में एक परिपाटी होती है हमारे अभ्यास प्रश्न की, उसकी तरफ भी हम जाएंगे। तो शुरू करते हैं आप आज का सफर। सबसे पहले देखते हैं खबर क्या है। तो खबर है डाउन टू अर्थ की, जहां से हमने इसी प्रश्न, इसी खबर के आलोक में आज का संदर्भ हमारा केंद्रित होगा। cyclone hamoon, आप देख सकते हैं deep depression in bay of Bengal may intensify into cyclonic storm on October 23 says IMD. IMD ने ये कहा है और इसी खबर के आलोक में आज की हमारी चर्चा केंद्रित होगी। तो सबसे पहले देखेंगे कि ये चर्चा में क्यों है। तो जैसा कि आईएमडी, आप जानते हैं भारतीय मौसम विज्ञान विभाग, तो इसने बंगाल की खाड़ी के ऊपर बताया कि गहरा दबाव बना है। गहरा दबाव का मतलब जब तापमान बढ़ता है तो वहां की जो वायु है गर्म होकर जब अपना स्थान छोड़ती है तो उस जगह को लेने के लिए ठंडी वायु आती है, इसीलिए हवा चलती है। तो 14 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से एक तूफान, एक तेज गति से तूफान की ओर बढ़ता हुआ, इस गति से बढ़ तूफान की ओर अग्रसर है। अभी तूफान का रूप नहीं लिया है, लेकिन भविष्यवाणी की गई है कि ये तूफान का रूप लेते हुए आगे की ओर गतिशील है। तो ये चक्रवाती तूफान में परिणत होगा, आगे बढ़ रहा है। ये भविष्यवाणी आईएमडी ने की है और सचेत किया है। वो हाल ही में उसकी इस भविष्यवाणी, जब तक ये खबर छपी थी उसके बाद की खबरों में आपने देखा भी होगा कि ये चक्रवात अपना असर दिखाने भी लगा है। और ये भविष्यवाणी की गई कि 25 अक्टूबर को आप देख रहे हैं चटगांव और खेपूपारा, ये दो जगह हैं जिस जो बांग्लादेश के तट पे हैं, इनको ये क्रॉस कर जाएगा। ये भविष्यवाणी है। भारत के लिहाज से भी देखा जाए तो भारत की जो उड़ीसा का क्षेत्र है, आप देखें भारत का जो उड़ीसा का क्षेत्र है उससे कहा गया है कि तकरीबन 200 किलोमीटर की दूरी से ये चक्रवात क्रॉस करेगा, लेकिन उसका प्रभाव इन तटीय क्षेत्रों में देखा जा सकता है। इस दृष्टिकोण से भी ये महत्वपूर्ण है। बंगाल की खाड़ी में ये चक्रवाती तूफान है, इस लिहाज से चर्चा में है। भारत में भी इसका प्रभाव देखा जा रहा है, इसलिए चर्चा में है। उतना हानिकारक प्रभाव नहीं है, लेकिन फिर भी हम समझेंगे, hamoon के विषय में जानेंगे और चक्रवात क्या होता है उसको देखेंगे। तो सबसे पहले hamoon के ऊपर चर्चा करते हैं। किसी भी चक्रवात का नाम आता है तो पहली बात आती है उसके नामकरण की। तो उसका ये नाम, नामकरण hamoon, hamoon वस्तुतः ईरान द्वारा इस बार इसका ये नाम जो है वो दिया गया है, ईरान के द्वारा दिया गया एक नाम है। वस्तुतः नाम पहले ही संचित होते हैं, उसी में से ईरान के द्वारा ये सुझाया गया नाम है जिसको इस नामकरण से संबोधित किया जा रहा है।
hamoon शब्द की बात करें तो एक फारसी शब्द है जो कि अंतर्देशीय रेगिस्तानी झीलों या दलदली भूमि को संदर्भित करता है। किसी भी अंदर रेगिस्तानी कोई झील है या दलदली भूमि है उसको ये डिनोट करता है, तो hamoon से संबंधित एक तथ्य है। इसकी उत्पत्ति कहाँ है? कोई भी अगर चक्रवाती तूफान आता है तो उसकी उत्पत्ति का स्थान महत्वपूर्ण होता है परीक्षा के लिहाज से। इसकी उत्पत्ति बंगाल की खाड़ी है, ये आपको ध्यान देना है। अगर तीव्रता की बात करें तो शुरुआत जरूर 14 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से होती है, लेकिन आगे बढ़ते बढ़ते इसकी जो गति है वो बढ़ेगी, 90 किलोमीटर प्रति घंटा होगी और आगे बढ़ के 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से इसके बंगाल के तट से, बांग्लादेश के तट से टकराहट की संभावना व्यक्त की गई है। तो ये इस श्रेणी में है, किस श्रेणी में है वो आगे आपको बताएंगे, क्योंकि इसका भी श्रेणीवार विभाजन किया जाता है इसकी गति के हिसाब से। असर की अगर बात करें तो पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, मिजोरम और मेघालय सहित भारत के सात राज्य इससे प्रभावित हो रहे हैं। इस लिहाज से भी ये तूफान हमको देखना है। चक्रवात की अगर बात करें, ये चक्रवाती तूफान है तो चक्रवात की उत्पत्ति वस्तुतः कैसे होती है, एक नजर हम इस पर भी डालेंगे। चक्रवात क्या होता है? तो चक्रवात कम दबाव वाले क्षेत्र के आसपास तेजी से हवा का संचार है, अगर सीधे शब्दों में कहा जाए तो। सपोज that आप उदाहरण ले ले, ये एक ऐसा क्षेत्र है, बड़ा कोई क्षेत्र है जहां पर समुद्री क्षेत्र ही मान लीजिए, चूंकि समुद्र की बात हो रही है तो यहां पर सूर्याताप अर्थात सूर्य का ताप जब पड़ेगा तो यहां से वायु गर, वहां का जो जल है वो उसका तापमान बढ़ेगा, सतह का तापमान बढ़ेगा और यहां से गर्म होके जब हवा होती है तो हवा के रूप में या वाष्प के रूप में तो वो ऊपर उठेगा, गर्म होने की प्रवृत्ति है वो हल्का होगा, ऊपर उठेगा और ऊपर उठने के साथ साथ क्या होगा, यहाँ पर निम्न दाब का क्षेत्र बन जाएगा और ऐसे में आसपास की जो उच्च दाब की सिचुएशन है वो इस खाली जगह को, इस निम्न दाब वाले स्थल को भरने के लिए आगे आएंगी और इस तरह से तेज गति से उस स्थान को बढ़ने के लिए जब आए, आगे आएंगी तो यहाँ पर आप देखेंगे कि चक्रवात की उत्पत्ति होगी। इस तरह से ये ऊपर उठने की प्रक्रिया चलेगी और आसपास से आने की यहाँ पर प्रक्रिया, इस स्थान को भरने की प्रक्रिया चलेगी और इस तरह से चक्रवात की उत्पत्ति होती है। अगर हम बात करें तो गोलार्ध में आप देखें, ये पृथ्वी है, पृथ्वी में बीच में विषुवत रेखा, कर्क रेखा, मकर रेखा अगर बात की जाए तो साढ़े तेईस अंश ऊपर और साढ़े तेईस अंश नीचे, लेकिन इस परास से थोड़ा सा ऊपर तीस अंश ऊपर तीस अंश नीचे के परास में ये चक्रवात जो उष्णकटिबंधीय चक्रवात है वो आते हैं। और यहां पर आप देखेंगे कि ये सूर्याताप जो है वो अधिक होता है, उस अधिक सूर्याताप के कारण ही यहाँ पर चक्रवाती घटना अधिक होगी। जिस जगह पर सूर्य का ताप ज्यादा प्राप्त होगा वहां यह घटना घटित होती है। cyclone शब्द की अगर बात करें तो एक ग्रीक शब्द है साइक्लोस, अर्थात सांप की कुंडलियां इसका अर्थ होता है, उससे ये लिया गया है। हेनरी पेडिंगटन एक व्यक्ति थे जिन्होंने इस नाम को सुझाया था और उष्णकटिबंधीय चक्रवात, समशीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात, दो तरह के चक्रवातों में इसको बांटा जा सकता है। उष्णकटिबंधीय अर्थात जो इस क्षेत्र में आएंगे और उसके ऊपर 60 डिग्री के आसपास अर्थात 30 से 60 के बीच में, इधर भी 30 से 60 के बीच में समशीतोष्ण चक्रवात आएगा। आज जिस चक्रवात की हम बात कर रहे हैं वो उष्णकटिबंधीय चक्रवात है, उस पर हम चर्चा करेंगे।
आगे हम देखें तो इसको अन्य जगहों पर कुछ अन्य नामों से जाना जाता है, इसको विभिन्न नामों से पुकारा जाएगा, इससे आप कभी भी दिग्भ्रमित ना हो, क्योंकि उत्तरी अटलांटिक की अगर हम बात करें, पूर्वी प्रशांत की बात करें तो यहाँ पर इसको हरिकेन नाम से जाना जाता है। साथ ही अगर दक्षिण पूर्व एशिया और चीन में देखें तो इसको टाइफून नाम से पुकारा जाता है। इसके नाम अलग हैं लेकिन है ये चक्रवाती तूफान ही। दक्षिण पश्चिमी प्रशांत और हिंद महासागर के क्षेत्र में आप चले जाएंगे तो इसको उष्णकटिबंधीय चक्रवात कहा जाएगा, ट्रॉपिकल cyclone कहा जाएगा। उत्तर पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में इसको विली विली नाम से संबोधित किया जाता है। तो अलग अलग जगहों पर इसके अलग अलग नाम हैं। वो कौन सी परिस्थितियां हैं जब इस चक्रवात का गठन होगा? कुछ ऐसी सिचुएशन होती है, स्थिति होती है जब ये चक्रवात उत्पन्न होते हैं। कौन सी स्थिति है? कुछ मूलभूत हैं, वैसे तो पांच छह स्थितियां हैं, लेकिन मूलभूत स्थितियों को अगर देखा जाए तो पहली बात है कि 27 डिग्री सेल्सियस जो एक औसत तापमान होता है समुद्री सतह का, उससे जैसे ही ऊपर तापमान होगा तो इसके लिए एक आइडियल कंडीशन बनेगी, अर्थात जब उसकी सतह का तापमान बढ़ेगा तो वहां पर वायु गर्म होकर ऊपर उठेगी, उस जगह पर आसपास की ठंडी वायु उसको भरने के लिए तेजी से आएगी, उसके लिए एक आइडियल सिचुएशन उत्पन्न होगा। तो इससे अधिक तापमान पहली कंडीशन होगी। दूसरा, कोरियोलिसिस बल, उसकी उपस्थिति। क्या होता है कोरियोलिस बल? तो आप देखें कि ये बल पृथ्वी के घूर्णन के कारण, आपको पता है कि पृथ्वी घूर्णन अर्थात घूमती है अपनी जगह पर, तो उसी के कारण इस बल की उत्पत्ति होती है। और उत्तरी गोलार्ध में आप देखेंगे तो यहाँ पर जो हवाएं हैं, बेसिकली हवाओं के सापेक्ष इस बल की बात की जा रही है। ऐसा कहा जाता है कि ये हवाएं इस घूर्णन गति के कारण दाहिनी ओर और दक्षिणी गोलार्ध अर्थात विषुवत रेखा के नीचे ये हवाएं अपने बाईं ओर घूम जाती हैं, और ये जिस प्रभाव के कारण होता है उसको कोरियोलिस बल कहा जाता है। ये दोनों की गति आपको याद रखना है कि उत्तरी गोलार्ध में दाहिनी ओर और दक्षिणी गोलार्ध में ये बाईं ओर मुड़ जाती हैं, उसका कारण पृथ्वी की घूर्णन गति है। और इसको फेरेल के नियम से भी संबोधित किया जाता है, फेरेल का नियम भी कहा जाता है। तो मुख्य रूप से ये इसका तापमान समुद्री बड़ी सतह, हाँ एक बड़ी सतह का होना भी आवश्यक है, बड़ी समुद्री सतह के लिए भी चक्रवात की उत्पत्ति का एक कारण है। तो तीन कारण आप देखें मुख्य रूप से, बड़ी समुद्री सतह 27 डिग्री सेल्सियस से ऊपर का तापमान और कोरियोलिस बल, ये तीन चीजें हैं जिस जिसकी वजह से ये उत्पन्न हो सकता है, उसके लिए आइडियल कंडीशन बन सकती है। अब बात करें तो ये उष्णकटिबंधीय चक्रवात एक तीव्र गोलाकार तूफान है। गोलाकार क्यों होते हैं? तो बताया गया कि बीच में जब यहाँ आप देख रहे हैं कि इसका सतह जब गर्म होगा तो यहाँ से वार्म ओशियन वाटर जो है वो वापस ऊपर उठेगा और यहाँ पर आसपास की जो ठंडी हवा है इस जगह को लेने के लिए तेजी से आगे बढ़ेगी और यहाँ पर इस चक्रवात की स्थिति उत्पन्न होगी। चक्रवात अर्थात वायु का एक चक्र के रूप में घूमना और ऊपर उठना, इस प्रकार ये एक सर्कल बनता है और ऊपर धीरे धीरे जाने के बाद ये संगति संघनित होने लगेगा। आप यहाँ देख सकते हैं।
और बाद में जब ऊपर जाएगा तो ये ठंडा होगा, ठंडा होने के बाद संघनन होने के बाद तीव्र वर्षा होती है और ये पूरी तरह से एक क्षेत्र विकसित होता है। लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है कि इसमें बीच का ये जो क्षेत्र नीले रंग से आप देख रहे हैं, इसको आई की संज्ञा दी जाती है। ये क्षेत्र जो होता है यहाँ पर निम्न दाब होता है और बाहर की तरफ उच्च दाब होगा। तो इसके गति, इसके घूमने की गति के कारण अंदर निम्न दाब की स्थिति उत्पन्न होती है और विशिष्टता के रूप में इस चक्रवात की आकृति में इसे चक्रवात की आंख की संज्ञा दी गई है, इस क्षेत्र को माना जाता है। साथ ही अगर इसकी दिशा की बात करें तो उत्तरी गोलार्ध की अगर बात करें तो एंटी क्लॉकवाइज, घड़ी की सुई की दिशा के विपरीत दिशा में, और दक्षिणी गोलार्ध की अगर बात करें तो क्लॉकवाइज घूमती है। इस चक्रवात की दिशा होती है जो बहुत महत्वपूर्ण है। लेकिन यही बात जब प्रति चक्रवात की आएगी तो ठीक उल्टा हो जाएगा। जैसे चक्रवात उत्तरी गोलार्ध में घड़ी की दिशा की विपरीत दिशा में घूम रहा है, वामावर्त घूम रहा है, उसी तरह से जो प्रति चक्रवात होता है इसके ठीक विपरीत, अर्थात उत्तरी गोलार्ध में घड़ी की दिशा में घूमेगा और दक्षिणी में इसके ठीक विपरीत। प्रति चक्रवात में ठीक स्थिति उल्टी हो जाती है। चक्रवात में सेंटर में निम्न वायुदाब, बाहर उच्च वायुदाब होता है, लेकिन प्रति चक्रवात जो होता है उसमें सेंटर में उच्च वायुदाब और बाहर निम्न वायुदाब होता है। इसीलिए प्रति चक्रवात में, जैसे चक्रवात में अंदर से बाहर की तरफ ये चल रहा है, वैसे ही प्रति चक्रवात में निम्न से वायु की तरफ बाहर की तरफ यह हवा की गति चलेगी, तूफान की गति चलेगी। साथ ही इसमें देखें अगर आगे आप, तो निम्न दाब प्रणाली की तीव्रता के आधार पर इसका वर्गीकरण किया गया है। आप जानते हैं कि जहां निम्न दाब होगा अर्थात गर्म होगा तापमान तो ऊपर जाएगा, वाष्पोत्सर्जन होगा, तो यहाँ पे ठंडी वायु इस जगह को लेने के लिए आएगी, तो इसलिए वायु चलेगी। तो यहाँ पर लो प्रेशर की जो कंडीशन उत्पन्न हो रहा है, उसी कितनी तीव्रता है उस लो प्रेशर में, उसी तीव्रता में वायु चलेगी, उसी तीव्रता में उस तूफान की इंटेंसिटी होगी। इस आधार पर इसको वर्गीकृत किया गया है। कैसे किया गया है, तो लो प्रेशर अगर होगा लेस देन 31 होगा, अर्थात किलोमीटर प्रति आवर उसकी जो गति होगी वायु के चलने की, तो ये लो प्रेशर कैटेगरी में आएगा। इसके अलावा 31 से उनचास किलोमीटर प्रति घंटा अगर उसकी रफ्तार होगी तो डिप्रेशन कैटेगरी में आएगा। उनचास से इकसठ किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हवा अगर चलेगी, तूफान चलेगा, तो उसको डीप डिप्रेशन कहेंगे। इसी तरह से इकसठ से अट्ठासी के बीच होगा तो इसको साइक्लोनिक स्टॉर्म कहा जाएगा। साथ ही अट्ठासी से 117 के बीच में होगा तो इसको गंभीर श्रेणी का साइक्लोनिक स्टॉर्म कहा जाएगा। और सुपर cyclone अर्थात सबसे जो विभत्स स्थिति है वो है मोर देन 21 किलोमीटर प्रति आवर। तो ये जो तूफान जिसकी हम चर्चा कर रहे हैं उसकी अगर गति की बात करें तो 100 के आसपास है, अर्थात वो किस श्रेणी में है आप स्वयं कमेंट करके हमको कमेंट बॉक्स में बताएं।
आगे अगर देखें तो कैसे होता है इनका नामकरण, ये भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, अक्सर परीक्षाओं में पूछा जाता है। तो विश्व भर में अगर देखें तो महासागर, जितने भी महासागर बेसिन है उसमें जितने भी चक्रवात बनते हैं उसके नामकरण के लिए कुछ संस्थाएं जिम्मेदार हैं। कौन सी संस्थाएं हैं? तो एक तो है TCWCS, जिसको हम कहते हैं उष्णकटिबंधीय चक्रवात चेतावनी केंद्र, अर्थात ट्रॉपिकल cyclone वार्निंग सेंटर। इसमें पांच मेंबर हैं, जिसमें इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट IMD भी सम्मिलित है। ये एक हो गई। और दूसरी है हमारी संस्था RSMC, क्षेत्रीय विशेष मौसम विज्ञान केंद्र, रीजनल स्पेशलाइज्ड मेट्रोलॉजिकल सेंटर, जिसमें छह हैं मेंबर्स। तो इन दोनों ही संस्थाओं द्वारा मिलके नामित किया जाता है, कुछ नाम सजेस्ट किए जाते हैं। अब देखें तो 2000 में संगठित हुआ हिंद महासागर क्षेत्र के लिए, इसमें शुरू में आठ देश थे, फिर कुछ पांच देश और मिल गए। वर्तमान में अगर बात करें तो तेरह देश हैं। पहली बार हिंद महासागर क्षेत्र के लिए 2004 में नाम सुझाया गया, ध्यान रखेंगे आप, 2004 में गठन इसका जरूर 2000 में होता है। वर्तमान में तेरह देश की अगर बात करें तो ये जो पैनल बनता है, जो नाम सुझाने का काम करता है, इस पैनल के अंतर्गत Bangladesh, Bharat, Iran, Maldives, Myanmar, Oman, Pakistan, Qatar, Saudi Arab, Sri Lanka, Thailand, संयुक्त अरब अमीरात और यमन शामिल हैं। इस क्षेत्र का नाम ये सजेस्ट करते हैं और इन तेरह देशों द्वारा तेरह तेरह नाम, अर्थात कुल कितने नाम होंगे तो तेरह इंटू तेरह ये नाम जितने होते हैं, ये 169 नाम लगभग इस लिस्ट में अभी सम्मिलित हैं। तो जो जो तूफान आएंगे वो अल्फाबेटिकल रूप से इसका सिस्टम बनाया गया है, उस तरह से ये नाम सजेस्ट किए जाते हैं। अर्थात ये दो संस्थाएं महत्वपूर्ण हैं, TCWCS और RSMC, इनके द्वारा ही ये सजेस्ट किया जाता है। इस ये प्रथा शुरू की गई, वर्तमान में ये संगठन है इस क्षेत्र के लिए जो बनाया गया। क्या मानदंड होते हैं जिनके आधार पर इस नाम को सजेस्ट किया जाता है? ऐसा तो है नहीं कि कुछ भी नाम रख दिया जाएगा, उसके लिए कुछ नियम कायदा कानून होगा, तो उसके लिए कुछ बातें ध्यान रखनी आवश्यक है। तो वो मानदंड आप जरूर ध्यान रखेंगे। जो भी प्रस्तावित नाम होगा वो राजनीतिक पॉलिटिकल नहीं होगा, राजनीतिक हस्तियों का नाम नहीं हो सकता है, और धार्मिक मान्यता, संस्कृति किसी विशेष लिंग के प्रति तटस्थ होना चाहिए। अर्थात कुछ विशेष ऐसा नाम न हो कि वो किसी खास चीज को, खास संस्कृति को, खास लिंग को डिनोट करता हो, तो इन सब चीजों से वो तटस्थ होना चाहिए। साथ ही आबादी के किसी एक समूह की भावनाएं आहत न हो, ऐसा नाम आप ना रख दें कि वो किसी की भावनाओं को आहत करता हो। साथ ही ये संक्षिप्त होना चाहिए, बहुत लंबा नाम नहीं होना चाहिए। साथ ही उच्चारण में आसान होना चाहिए, ये भी इसकी खास बात है। इसीलिए आप देखेंगे जितने भी इस तरह के तूफान आए हैं उनका नाम काफी सरल होता है। नाम की अधिकतम लंबाई की परिसीमा है, आठ अक्षर से ज्यादा नहीं होने चाहिए, ये भी इसकी एक शर्त है। और ऐसा नहीं है कि नाम कुछ रख दिया गया तो एकदम से फाइनल हो गया, अंतिम रूप से उसकी समीक्षा भी की जाती है और बाद में भी इस अगर इसके किसी भी सदस्य द्वारा इस पर उंगली उठाई जाती है कि नाम नहीं रखा जाना चाहिए, अनुचित है, तो उस पर समीक्षा करके उसको बदला जा सकता है। उत्तरी हिंद महासागर पर उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के नाम दोहराए नहीं जाएं, ऐसा ना हो कि एक बार कोई नाम अगर दे दिया गया तो फिर से दोबारा वो रिपीट हो। इस कुछ मानदंड हैं जिनका इसमें ध्यान रखा जाता है। वर्तमान सूची में मैंने आपको बताया कि एक सौ उनहत्तर नाम है, जिनमें सदस्य देशों में से प्रत्येक द्वारा तेरह नाम सुझाए गए। भारत में अगर बात करें तो आम जनता द्वारा जो है वो नाम के सजेशन मांगे जाते हैं, फिर उन पर एक समिति होती है, वो समिति विचार करती है और उसको अगर ठीक लगता है तो वो, जैसे हर देश को ये दिया गया है अधिकार कि तेरह नाम सजेस्ट करने का, तो उनमें एक नाम आम सदस्यों द्वारा सुझाए गए नाम भी हो सकते हैं। अब इन, अगर इनकी बात करें तो तिरसठ किलोमीटर प्रति घंटा से अगर स्पीड ज्यादा होगी तभी उसका नामकरण किया जाएगा, उससे नीचे अगर होगी तो वो नामकरण के अंतर्गत उसको कंसीडर नहीं किया जाएगा। साथ ही 118 किलोमीटर प्रति घंटा से ऊपर अगर होगा तब उसको गंभीर श्रेणी का माना जाता है, वो श्रेणीवार विभाजन में आपको बताया गया। और 221 किलोमीटर प्रति घंटा से अधिक होगा तो उसको सुपर cyclone कहा जाता है। अक्सर आपसे यह भी पूछा जा सकता है कि सुपर cyclone श्रेणी में उसकी गति कितनी होती है तूफान की। तो ये कुछ तथ्य थे, उम्मीद है आपको समझ में आए होंगे। अंत में हमारी एक परिपाटी अभ्यास प्रश्न की, तो पटल पर अभ्यास प्रश्न है आपके सामने कि गंभीर श्रेणी हेतु चक्रवाती तूफान की गति किस सीमा से ऊपर होनी चाहिए। ऑप्शन है तिरसठ किलोमीटर प्रति घंटा से अधिक, 118 किलोमीटर प्रति घंटा से अधिक, 221 किलोमीटर प्रति घंटा से अधिक, या उपयुक्त में से कोई नहीं। उम्मीद है संदर्भ समझ में आया होगा। आप अपने लक्ष्य के ऊपर अवश्य विजय पाएं। विजयादशमी की इसी शुभकामना के साथ आज इतना ही। धन्यवाद।